अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप लोग जानते हैं गर्मी जो है वो दिन ब दिन बढ़ रही है और हमारे जानवर जो हैं, हमारे पेट्स जो हैं, उनकी पानी की रिक्वायरमेंट भी बढ़ रही है। और बहुत से लोग जो है इस बारे में क्वेश्चन करते हैं कि किस तरह से हम अपने एनिमल्स को, अपने पेट्स को ज़्यादा पानी पिला सकते हैं और कौन सी फूड देनी चाहिए। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किस तरह से आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने पेट्स को पानी दे सकते हैं और कौन सा फूड दें जिससे वो मतलब काफ़ी अच्छा फील करें और ठंडा ठंडा फील करें, मतलब उनको गर्मी ज़्यादा ना लगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि कोई भी पॉइंट जो है वो मिस ना हो। और अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलें चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं किस तरह से हम अपने पेट्स को ज़्यादा पानी पिला सकते हैं। और आप लोग जानते हैं कि जितनी भी dry foods आती हैं इनके अंदर मॉइस्चर लेवल जो होता है बहुत कम होता है, टेन परसेंट होता है। तो हम अगर अपनी कैट को गर्मियों में सिर्फ फूड देते रहते हैं, ड्राई फूड देते रहते हैं, तो उससे हमारी कैट को बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है और उसका पानी जो है उसको डिहाइड्रेशन भी होने लगती है। और आप में से बहुत से लोग जानते हैं कि कैट जो होती हैं वो ड्राई फ्रूट खाना पसंद करती हैं, लेकिन उसके अंदर मॉइस्चर लेवल जो होता है बहुत ज़्यादा कम होता है, जस्ट टेन परसेंट होता है। और गर्मियों में जो है कैट को बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है अगर जस्ट हम उसको ड्राई फ्रूट देते रहते हैं, और इससे कैट को बहुत सी प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं जिसमें बहुत से स्किन इश्यूज़ हो सकते हैं, स्किन प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, और इसके साथ ही उसको लीवर प्रॉब्लम, किडनी प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं। इसलिए हमें उसका बहुत ज़्यादा ख्याल करना चाहिए। जब गर्मियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं तो हमें उसको पानी ज़्यादा से ज़्यादा देना चाहिए। तो किस तरह से हम उसको पानी ज़्यादा दे सकते हैं? आपकी कैट्स जो होती हैं वो फ्लोइंग वाटर को पीना ज़्यादा पसंद करती हैं और ताज़ा पानी जो है वो पीती हैं। तो आपने क्या करना है, आपने दिन में चार से पाँच दफ़ा जो है ताज़ा पानी रखना है और इस जगह पे रखना है जहाँ पे कैट इजीली जा सके और पानी पी सके और उसको वहाँ पे कोई डिस्टर्ब भी ना करे। और अगर आप बार बार उसका पानी चेंज नहीं कर सकते तो आजकल जो है फ्लोइंग वाटर जो है उसके फाउंटेन मिल रहे हैं कैट्स के लिए, तो वो आप किसी भी पेट स्टोर से ख़रीद सकते हैं, ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे हैं। उसमें पानी जो है फ़्लो करता रहता है और पेट्स जो हैं बहुत ज़्यादा शौक़ से पी लेते हैं। और वैसे भी जो अडल्ट कैट होती हैं वो दिन में तीन सौ से चार सौ एम एल तक पानी पी लेती हैं और ये एक नॉर्मल उनकी रिक्वायरमेंट है जो कि हमें पूरी करनी चाहिए। और इसके साथ ही आप गर्मियों में उनको लस्सी बना कर दे सकते हैं, कच्ची लस्सी दे सकते हैं और दूध नहीं देना ज़्यादा, क्योंकि कैट जो होती हैं वो लैक्टोज़ इंटॉलरेंस होती हैं, लैक्टोज़ को डाइजेस्ट नहीं कर सकती। तो जस्ट हम जब उनको दूध देते रहते हैं तो उससे उसको बहुत सी प्रॉब्लम हो जाती हैं, समटाइम डायरिया भी हो जाता है। और इसके साथ ही हम अपनी कैट और डॉग्स को जो है दही दे सकते हैं। गर्मियों में आप एक टाइम उसे दही दें, एक टाइम उसको कच्ची लस्सी बना कर दें। आप दूध की भी लस्सी बना सकते हैं, लेकिन अच्छा है कि आप दही की उसको लस्सी पतली सी बना कर दें।
और इसके साथ ही आप उसको जेली फूड दे सकते हैं, उसमें भी मॉइस्चर लेवल काफ़ी अच्छा होता है। और इसके साथ साथ अगर आप उसको होममेड फूड देते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि उसके अंदर हम जो है उसको chicken soup बना के दे सकते हैं, जिससे उसको डिहाइड्रेशन नहीं होती और उसको गर्मी भी कैट को कम लगती है। और गर्मियों में कोशिश क्या करें कि अर्ली मॉर्निंग और इवनिंग में आप उनको खाना दें, क्योंकि उस टाइम में गर्मी कम होती है और कैट जो हैं वो इजीली खाना खा लेती हैं। और वैसे भी गर्मियों में कैट जो है खाना पीना काफ़ी कम कर देती है, जैसे कि हम लोग ख़ुद भी, हमें गर्मियों में बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है तो हम खाना पीना कम कर देते हैं, लेकिन हम ठंडी चीज़ें जो हैं वो इस्तेमाल करते रहते हैं, जैसे कि लस्सी हो गई, दही हो गई, और इसके अलावा बहुत से फ्रूट्स भी हैं जो कि हम इस्तेमाल करते हैं। और आप लोगों ने देखा ही है कि गर्मियों में हम जो है dry foods इस्तेमाल नहीं करते, क्योंकि dry foods जो हैं हमारे लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी करते हैं, हमें गर्मी लगती है बहुत ज़्यादा और भी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। इसी तरह से अगर जस्ट हम अपनी कैट को ड्राई फूड देते हैं तो उससे हमारी कैट को भी गर्मी ज़्यादा लगती है और इसके साथ साथ उसे स्किन प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं। और इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं अपनी कैट को रिलैक्स रखने के लिए गर्मियों में आप उसको ओ आर एस दे सकते हैं, ग्लूकोज़ दे सकते हैं पानी के अंदर मिक्स करके, और उसके साथ ही आप उसको जो है आइस क्यूब्स दे सकते हैं खेलने के लिए। कैट्स जो हैं बहुत ज़्यादा शौक़ से खेलना पसंद करती हैं। और इसके साथ ही आप मटर के दाने जो हैं वो फ्रिज में फ्रीज़ करके अपनी कैट्स को दें, वो उनसे खेलना भी पसंद करती हैं। अगर वो बॉयल करके आप देते हैं तो वो खा भी लें तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और इसके अलावा आजकल तो कूलिंग पैड्स भी आ रहे हैं पेट्स के, जो कि आपको पेट स्टोर से मिल जाते हैं, वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आपने गर्मियों में अपनी कैट को ग्रूम डेली करना है। इससे क्या होता है कि उसके जितने भी डेड हेयर्स होते हैं वो रिमूव हो जाते हैं और उसकी जो है पैचीज़ और नोट्स नहीं बनती हेयर्स की, और इससे भी कैट को काफ़ी हद तक गर्मी कम लगती है। और डेली ग्रूमिंग का एक और भी फ़ायदा है कि आपकी कैट को फ्लीज और माइट्स जो हैं वो बहुत कम होती हैं और इसके साथ साथ उनको फंगल इन्फेक्शन होने के भी बहुत ज़्यादा कम चांसेस होते हैं। और इसमें जो होते हैं कैट के डेड हेयर जो कि रिमूव हो जाते हैं डेली, तो उनका हेयर बॉल वॉमिट भी नहीं होती। और कोशिश किया करें कि दिन में गर्मी के टाइम आप अपने पेट्स को बाहर नहीं जाने दें। अगर लेके जाना भी है तो आपने उनको शाम छः बजे के बाद और सुबह जो है सात आठ बजे उनको बाहर लेके जा सकते हैं। और उनको ज़्यादा दूर नहीं लेके जाएं, मतलब ज़्यादा गर्मी में कहीं दूर नहीं लेके जाएं, इससे उनको हीट स्ट्रोक भी हो सकता है अगर गर्मी ज़्यादा होगी तो। इसलिए हमें अपने पेट्स की गर्मियों पर बहुत ज़्यादा केयर करनी चाहिए। और बहुत से लोग जो होते हैं वो कहते हैं कि हम लोग बहुत बिज़ी होते हैं, हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम उनकी डेली ग्रूमिंग करें, उनको बार बार पानी रखें। तो उनके लिए बेहतर यही है कि वो वाटर फाउंटेन ले लें और इसके साथ ही उनकी हेयर ट्रिमिंग करवा लें। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे बात करूंगी कि ट्रिमिंग करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और जिन लोगों ने मेरा चैनल पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है उनके लिए मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इतना सपोर्ट करते हैं, मेरी वीडियोस को लाइक करते हैं। और मैं उम्मीद करती हूँ इसी तरह से आप मुझे सपोर्ट करते रहेंगे। अल्लाह हाफिज़।